Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। आज की ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो IGNOU के ओल्ड स्टूडेंट्स हैं या IGNOU में एडमिशन लेने वाले हैं। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अभी आपके जो जनवरी 2024 सेशन के लिए एडमिशन है वो चल रहे हैं, जिसकी जो लास्ट डेट है वो यहाँ पर जनवरी 2024 सेशन के लिए वो 15 फरवरी रखी गई। आप 15 फरवरी तक IGNOU के किसी भी bachelor, master, diploma, PG diploma या सर्टिफिकेट प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हैं। ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक IGNOU में एडमिशन नहीं लिया है पर वो IGNOU में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो आप भी अगर IGNOU में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके पास सिर्फ 15 फरवरी तक का समय है। आप जल्द से जल्द इस समय का यूज करें और अपना एडमिशन ले लें, क्योंकि इसके बाद लास्ट डेट एक्सटेंड हो या ना हो इसलिए आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है। इसलिए जल्द से जल्द IGNOU में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप 15 फरवरी तक IGNOU में एडमिशन ले लें। इसके बाद अगर आप IGNOU में अपना re-registration करवाना चाहते हैं नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए, तो इसके लिए भी जो लास्ट डेट है वो 15 फरवरी है। जैसा कि आप देख रहे हैं 15 फरवरी 2024। तो अगर आप अपना re-registration करवाना चाहते हैं नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए, तो आप यहाँ पर अपना नेक्स्ट ईयर और नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए 15 फरवरी तक अपना re-registration करवा सकते हैं। और आपको ध्यान रखना, आप लास्ट डेट का वेट करते हैं और लास्ट डेट में जो आपकी वेबसाइट है वो काम नहीं करती, जिसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है। जैसे उनकी फ़ीस कट हो जाती है पर स्टेटस not found आता है, re-registration नहीं हो पाता है पर उनकी फ़ीस जो है वो अकाउंट से डिडक्ट हो जाती है। तो ऐसे में आप ध्यान रखें कि आप लास्ट डेट का वेट ना करें, आप टाइम से ही अपना re-registration करवा लें। तो यहाँ पर अगर आप 15 फरवरी तक अपना तो यहाँ पर अगर आप एडमिशन लेना चाहते थे या re-registration करवाना चाहते थे तो 15 फरवरी तक जल्द से जल्द अपना re-registration करवा लें, क्योंकि आपके पास कम से कम समय बचा है। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।